तो आरेसेस ने कहा कि एक अच्छूत के द्वारा लिखे गए संबिधान को हम नहीं मानेंगे और आज उसी संबिधान का कसम खा करके कुर्सी पे एकदम बैचने के लिए तावर तोड़ परतियोगता किये हुए और संबिधान को नहीं मानेंगे मनुव स्मिर्थी इस देश का संबिधान है ये आरेसेस का कहना है और 1947 के बाद जब बाबा सहब भीमरा अंबिदकर ने कहा कि हमको हिंदू धरम के अंदर जो जात पात है उसको खतम करना है उसको नस्ते नाबूद करना है और उसको खतम करने के लिए उसको नस्ते नाबूद करने के लिए ये जरूरी है कि हम मनुव स्मिर्थी को जलाएंगे और जब मनुव स्मिर्थी को जलाया गया तो ये संगी लोग उसमें बीजेपी पैदा नहीं हुआ था इनका पपा है वो तो संगी लोग जो है संगी लोग बाबा साहब भीमरा अंबेदकर का फुतला जला रहा था और आज 2017 में माननिया प्रधान मंत्री जी उरन खटोला से गए थे बाबा साहब को पुस्पांजली अर्पित करने के लिए बहुत बढ़िया बात है अंबेदकर को जलाने से लेकर के अंबेदकर का मूर्ती लगाने वाले जब तक मनुवर स्मिर्थी नहीं जलाओगे तब तक नहीं मानेंगे कि तुमको इस देश के संभिधान में भरोशा है चलो छोड़ देते हैं मनुवर स्मिर्थी को कौन कूछ रहा है आजकल मनुवर स्मिर्थी को आजकल RSS भी मनुवर स्मिर्थी की बात नहीं कर रही है तो देश के संभिधान की बात कर लेते हैं और देश का संभिधान क्या कहता है देश का सम्विधान कहता है कि भारत की सीम रहने वाले सभी जाती धर्म संपदाए भासा बोली रंग के लोग सभी लिंग के लोग इस देश के नागरिक हैं और इस देश के नागरिकों का तमाम अधिकार समान रखा गया है चाहें वो हिंदू हो मुशलमान हो सीख हो या इसाई हो ब्रामन हो या दलिट हो गोरा हो या काला हो सब के लिए बराबरी की बात की गई है जब सब के लिए बराबरी की बात की गई है तो उस बराबरी का हक जब हम मांगते हैं जब हम कहते हैं कि हमको मनुवाद से आजादी चाहिए हमको जातिवाद से आजादी चाहिए जो धार्मिक उनमाद है जो स्चामपरदाइकता है हमको उससे आजादी चाहिए समाज के अंदर जो गरीबी लूट और भूख है उससे हमको आजादी चाहिए और हर एक इनसान को चाहे हो अमीर हो या गरीब हो महिला हो या पुरुस हो ब्रामन हो या दलित हो हिंदू हो या मुशलमान हो सबको आत्म सम्मान से जीने का हक है हमको इस आत्म सम्मान की आजादी चाहिए तो इस बात से आपको पेट में दर्द क्यों होता है इनको पेट में दर्द इसलिए होता है क्योंकि इनको सम्विधान में भरोसा नहीं है इसी लिए ये कहते हैं कि हमको हिंदू राष्ट बनाना है भाई इस देश को तुम इतना हलका मत समझो जब तुम अंग्रेजों की चापलूसी कर रहे थे जासूसी कर रहे थे तब भी तुम्हारे खाकी चड़ी के भीतर जो भगवा रंग है उसको हमने देख लिया था और आज भी आज भी देश भक्ती के नाम पर राष्ट भक्ती के नाम पर तुम्हारा बगल बच्चा धुरूब सक्सेना और उसके बच्चे पाकिस्तान की जासूसी कर रहे हैं उसको हमने देख लिया है तुम हमको देश भक्त साबित करो ये हम जरूरी नहीं समझते हैं लेकिन तुम गदार हो कभी अंग्रेजों के लिए गदारी की आज पाकिस्तान के नाम पर गदारी कर रहे हो ये हम जरूर समझते हैं